C U E T की preparation को लेकर के आज फिर हम लोग जुड़ रहे हैं। इसके पहले आपने हमारे वीडियोस देखे होंगे जिसमें हमने सिलेबस की डिटेल एनालिसिस करके आपको बताया था, बोर्ड एग्जामिनेशन से इसका कंपैरेटिव एक बताया था। और आज हम लोग इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को डिस्कस करेंगे। देखना यह है कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, स्ट्रेट क्वेश्चंस होते हैं या असर्शन क्वेश्चंस होते हैं, मल्टीपल चॉइस है, कैसे किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो चलिए हम लोग psychology को लेकर के ये क्वेश्चंस एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। पास पहला क्वेश्चन जो आ रहा है psychology का, it says according to Freud which element does not care for moral values, society और अदर इंडिविजुअल्स। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास ये है कि ये पूछ क्या रहा है आपके लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना। ये बात कर रहा है does not care, it is not कि किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है, तो क्या है और क्या नहीं है इसका डिफ्रेंसिएशन आपको लेकर के चलना पड़ेगा। देखें तो ये किस चैप्टर से आता है, फ्रॉइड का काम साइको एनालिसिस पे है और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन आपका चैप्टर नंबर टू पर्सनालिटी को लेकर के आता है। आगे बढ़ते हैं अगर हम लोग, क्वेश्चन नंबर टू आप देखें, इसको आ रहा है match list one with list two. List one में आपके कुछ एक डायमेंशन उसके क्लियर किए गए हैं और यहाँ पे प्रोपाउंडर्स के नेम दिए गए हैं कि किसने क्या काम किया। तो ये स्ट्रेट अवे सिंगल मैचिंग नहीं है, मल्टीपल मैचिंग है। यहाँ पे मल्टीपल मैचिंग करने के लिए आपको डिफरेंट ऑप्शंस दिए गए हैं और उनमें से एक ऑप्शन स्टैंड करेक्ट। तो आपको सेलेक्ट ये देखना है कि सेल्फ एफिकेसी का कॉन्सेप्ट किसने दिया था, रियल सेल्फ की किसने बात करी थी, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की किसने बात करी थी, रॉजर्स का क्या काम था, कैटल का क्या काम था, मैस्लो का क्या काम था, और उनके हिसाब से आपको एक ऑप्शन लेना है। और ये भी हम पर्सनैलिटी चैप्टर टू से आया है ये question. Street smartness is a part of multiple intelligence, contextual intelligence, experimental uh, experiential intelligence और कॉम्पोनेंशियल इंटेलिजेंस। सुनने में लग रहा है लेकिन ये डायरेक्टली इंटेलिजेंस का क्वेश्चन नहीं है, पर्सनालिटी के एस्पेक्ट को लेकर के बात कही, अगेंस्ट पर्सनालिटी का क्वेश्चन है। The important ideas proposed by Carl Rogers and Abraham Maslow, अगर हम देखें तो ह्यूमनिस्टिक और एग्जिस्टेंशियल साइकोलॉजिस्ट थे, लेकिन इनका काम जो आपके यहाँ समझाया गया है सी बी एस ई के सिलेबस के हिसाब से, सी यू ई टी के सिलेबस के हिसाब से, चैप्टर नंबर टू पर्सनालिटी से आता है। तो फिर से वही कॉम्बिनेशन है आपका कि क्या केवल one answer is not correct, इसमें मल्टीपल ऑप्शंस हैं, उसके हिसाब से आपको मल्टीपल इसके ऑप्शंस भी दिए गए हैं, only one option stand correct. जैसा कि आपको पता है कि हर सही आंसर पे प्लस फाइव और गलत आंसर पे माइनस वन का ऑप्शन है। मैक्सिमम आपको यहाँ पे फिफ्टी क्वेश्चंस में से फोर्टी अटेम्प्ट करने हैं, फोर्टी क्वेश्चन प्लस फाइव अगर आपके रहते हैं तो टू हंड्रेड मार्क्स का ये टोटल पेपर आपका बनता है। उसके बाद clinical psychologist assess persons B personality using a test based on based on less structural stimuli. The test helped to assess his consciousness, motives and feelings. Identify the test used by the psychologist. किस तरह का ये टेस्ट यहाँ पे यूज किया गया है आपकी पर्सनालिटी असेसमेंट के लिए, किस तरह के टेक्निक्स आपके पास अवेलेबल हैं, किस तरह, और ये टेक्निक्स भी आपके चैप्टर नंबर टू पे चले जाते हैं। <clears throat> उसके बाद आते हैं in dash a person defends against anxiety by adopting behaviors opposite to his or her her or his true feelings, that is projection, reaction formation, rationalization और regression. ये बात कहाँ पे कर रहा है? डिफेंस मैकेनिज्म की, defence mechanism given by psychoanalysis. और यहाँ पे भी ये हमारा अभी भी पर्सनालिटी कंटिन्यू कर रहा है, chapter number two. <clears throat> Then dash has found extremely useful in career guidance, vocational. तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेस्ट की बात करी गई है, आइजेंक की है, एम एम पी आई है, सिक्सटीन पी एफ है। तो ये सारे आपके किस, इसमें से कौन सा एक है जिसको आप इस particular career guidance, vocational exploration और ऑक्यूपेशनल सेटिंग तीनों में यूज कर सकते हैं। ये असेसमेंट टेक्निक्स की बात कर रहा है, टूल्स की बात कर रहा है और ये पर्सनालिटी को रिफ्लेक्ट कर रहा है। <clears throat> Again, this question number eight is of personality, which talks about self-efficacy, self-esteem, self-concept, self-regulation. तो ये chapter number two, right? Taking you forward, a child is going through a tough time, tough time, right? And is facing problems in school. He decides to discuss the same with the school counselor so that he can vent out his feelings. Identify the type of coping responses in this. So यहाँ पे coping, coping किस चैप्टर में आता है आपके चैप्टर नंबर थ्री में, राइट? चैप्टर नंबर थ्री जो बात करता है आपका मीटिंग लाइफ चैलेंजेस, जिसमें स्ट्रेस की बात होती है। तो ये एक सिनेरियो आपको दिया गया है, इस तरह के सिनेरियो आपको दिए जा सकते हैं, डिसऑर्डर में भी दिए जा सकते हैं कि इस तरह का सिचुएशन है तो आदमी के अंदर कौन सा डिसऑर्डर है और यहाँ पे वो कोपिंग मैकेनिज्म, किस तरह के कोपिंग मैकेनिज्म को हम यूज करते हैं जब हमारे लाइफ में चैलेंजेस आते हैं, उसकी बात कर रहा है। तो चैप्टर नंबर थ्री को बात कर रहा है। इसी को आगे लेकर के अगर हम चलें तो social support in the form of assistance involving material aid such as money or good uh, sorry or goods is known as dash support, emotional, positive, tangible, info, uh, informational. आपसे हम हम यहाँ पे आंसर की जगह हम आपको ये बता रहे हैं, केवल डिस्कस ये कर रहे हैं हम लोग इस समय कि ये चैप किस चैप्टर से आया है। तो पहले आपके पास चैप्टर की एक फ्रेमवर्क जब तैयार होगा, you will be able to relate to the right answer. तो सोशल सपोर्ट यहाँ पे भी बात कर रहे हैं in the form of assistance, तो यहाँ सपोर्ट की बात कर रहे हैं, फिर से वही मीटिंग लाइफ चैलेंजेस की बात कर रहे हैं, चैप्टर नंबर थ्री की बात कर रहे हैं। Taking you further, Radhika wants to do everything perfectly every time. This expectation leads to disappointment and stress. Once again, chapter number three Thus the source of her psychological stress is dash dash frustration, conflict, internal pressure और social pressure. कि राधिका के ऊपर जो प्रेशर है किस टाइप का प्रेशर है, तो टाइप्स ऑफ प्रेशर्स की बात कर रहे हैं जो चैप्टर नंबर थ्री में बात किया गया है कि स्ट्रेस के क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं आपकी लाइफ में। आगे बढ़ते हैं, चैप्टर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं। फिर से हम देखेंगे यहाँ पे डिफरेंट कंपोनेंट्स दिए गए हैं, साइकोलॉजिकल कंपोनेंट्स एंड डायमेंशंस की बात करी गई है और उनका एक्चुअल मीनिंग क्या है ये लिस्ट टू में निकाला दिया गया है। अब आपको फिर से मल्टीपल मैचिंग करनी है और मल्टीपल मैचिंग के लिए आपके पास यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस हैं, only one option stands correct. और इमोशनल इफेक्ट, फिजियोलॉजिकल इफेक्ट, फिर से ये क्या है, जब आप स्ट्रेस में होते हैं तो आपके ऊपर किस किस तरह के इफेक्ट आते हैं, आपके बिहेवियर में क्या चेंजेस आते हैं, आपके सोचने समझने के तरीके में कैसे चेंज आता है, आपके एकेडमिक चेंजेस क्या आते हैं, इस तरह की बात करी गई है। तो फिर से ये चैप्टर नंबर थ्री चल रहा है और क्वेश्चन नंबर थर्टीन हम देखते हैं, exhaustion stage, alarm reaction stage, resistance stage and adjourning stage. अगर आप इसको रिलेट कर पा रहे हैं तो you are right, this is chapter number three only, managing life stress. और it talks about examination scenario. Once the data date sheet was announced, the students started paying attention and preparing for the examination. They made notes, took tests and attended coaching classes, neglecting their diet and sleep, क्योंकि आपके ऊपर प्रेशर आ रहा है। As the examination approached, the students felt draining of bodily resources and falling sick indicates dash stage of general adaptation syndrome, G A S जिसको हम कहते हैं। और ये पूछ रहा है कि ये जो सिनेरियो है, आपने ये पढ़ा होगा कि इस स्टेज में ऐसा होता है, इस स्टेज में ऐसा होता है, तो आपको वो सिम्टम्स दिए गए हैं और सिम्टम्स के हिसाब से आपको आइडेंटिफाई करना है कौन सा स्टेज है। और ये भी आपका chapter number three managing life stress से बात करता है। Question number fourteen, in which of the following disorder, disorder आ गया, disorder means chapter number four, right. So chapter number four talks about psychological disorder और ये भी आपको यहाँ पे डिसऑर्डर की बात कर रहा है जिसमें it says the children may first scream, throw severe tantrums और मेक सुसाइडल जेस्चर्स। कौन से डिसऑर्डर में ऐसा बच्चे करते हैं? आपको आपने पढ़ा होगा कि ये सिचुएशन है, इसके एक पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स और सिम्टम्स हैं और उन सिम्टम्स के बेसिस पे आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन सा पर्टिकुलर डिसऑर्डर यहाँ पे बता रहा है। तो चैप्टर नंबर फोर की बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपका dominating and bullying other without provocation is which type of aggression. Again this is a mood disorder जिसकी बात करी जा रही है और यहाँ पे हम चैप्टर नंबर फोर की पे ही आ, का ही ये क्वेश्चन है।
फिर सिक्सटीन पे हम आते हैं, again alogia, delusion, avolition and hallucination का मतलब क्या है, ये आपका दिया हुआ है, आपको राइटली इसको मैच करना है। One correct answer is there. Chapter number four से है ये क्वेश्चन भी, जहाँ पे डिफरेंट आपके सिम्टम्स दिए गए हैं या उसके कैरेक्टरिस्टिक्स दिए गए हैं और उस कैरेक्टरिस्टिक का मतलब या पर्टिकुलर उस साइकोलॉजिकल वर्ड का मतलब क्या है, ये आपको मैच कराना है। आगे बढ़ते हुए चैप्टर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे आया, bulimia nervosa is an what kind of disorder? Eating disorder है, डिप्रेसिव डिसऑर्डर है, कंडक्ट डिसऑर्डर है, एंड एंजाइटी डिसऑर्डर है। आंसर हम लोग अभी बाद में डिस्कस करेंगे, अभी हमको ये समझना है कि ये चैप्टर नंबर फोर से है, डिसऑर्डर से है। और क्वेश्चन नंबर एटीन की बात करते हैं, Manjeet is inattentive, hyperactive and mostly impulsive. He is most likely to be diagnosed with what kind of disorder? ये ये जो सिम्टम है inattentive, hyperactive and impulsive, ये किस डिसऑर्डर का सिम्टम है? ये चार डिसऑर्डर आपको दिए हुए हैं, इनमें से एक ही डिसऑर्डर है जिसपे ये स्टिक करना है और वही आपका करेक्ट आंसर होगा। Question number nineteen, again multiple list है, schizophrenia, positive symptoms of schizophrenia, negative symptoms of schizophrenia, inappropriate affect and psychomotor symptoms of schizophrenia. Basically schizophrenia is the concern और schizophrenia आपने इसमें पढ़ा होगा, psychotic disorder है और इसको आप किससे कहाँ से इसको relate कर पा रहे हैं, कौन सा राइट लिस्ट वन का कौन सा एलिमेंट लिस्ट टू के कौन से एलिमेंट से मैच करता है। वन आंसर is correct, आपको इसमें से ऑप्ट करना होगा, डिसऑर्डर से है चैप्टर नंबर फोर से। Question number twenty, right, question number twenty says that Rajni uses yoga and meditation to focus her attention. This is a form of what kind of therapy? Yes, therapy. So therapeutic approaches जो चैप्टर नंबर फाइव बात करता है। अब हम लोग अभी हम लोगों ने डिसऑर्डर पढ़ा होगा और डिसऑर्डर उस पर्टिकुलर डिसऑर्डर के लिए कौन कौन सी थेरेपीज किन अप्रोचेस के हिसाब से सजेस्टिव है, इसको भी आपने पढ़ा होगा। तो ये चैप्टर नंबर फाइव का क्वेश्चन है, थेरेप्यूटिक अप्रोचेस है chapter number five. The chief benefit of humanistic therapy is dash, which is the process of gaining increasing understanding of oneself and one's aspirations, emotions and motive. That is emotional insight, instituting adaptive behavior, cognitive restructuring और personal growth. तो humanistic किस बारे में बात करते हैं, उनके हिसाब से जो disorder का reason है उसी से related उनकी therapy है। तो only one answer is correct. This is this question is again from chapter number five.
आगे बढ़ते हैं। Which of the following is not an ethical standard in psychotherapy? Ethics in psychology and psychotherapy, ये भी आपका पार्ट है चैप्टर नंबर फाइव का, और ये आपको यहाँ से चैप्टर नंबर फाइव की तरफ ही इंडिकेट कर रहा है। Further, question number twenty-three, when using the cognitive behavior therapy, we follow some methods given below. Which of the following is not used? Is not used, ये आपको बहुत क्लियर रखना है क्योंकि what it is and what is it is not, दोनों को डिफ्रेंशिएट करना आपके दिमाग में क्लियर बैठना चाहिए। तो ये इसके ऑप्शंस दिए हैं कि इनमें से सीबीटी में हम कौन सी चीज़ को यूज या कौन सा स्टेटमेंट सीबीटी में अप्लाई नहीं करता है या कौन कौन से स्टेटमेंट अप्लाई नहीं करते हैं। It is not only one option, as you you can see from the Uh, answers or answer options given, A, C, D, A, B, C, D. So earlier we used to get all four of the above, none of the above. So now this is uh, making you little perplexed to find out as to what are the right answer over here. And then question number twenty-four, in alcoholic, an alcoholic is given a mild electric shock and asked to smell the alcohol. Repeatedly pairing the smell of alcohol with pair of shock leads to giving up the alcohol by the person. Identify the behavioral technique being used here. कौन सी है ये? टोकन इकोनॉमी है, मॉडलिंग है, निगेटिव reinforcement है कि अवर्सिव कंडीशनिंग है? I am pretty sure आपने पढ़ा है C B S E N C E R T की बुक पे, ये बहुत क्लियरली यही सेम एग्जाम्पल दिया हुआ है। So this is about your attitude से भी आप इसको रिलेट uh, कर सकते हैं या थेरेपेटिक uh, के क्वेश्चन पे भी आप इस पे जाएंगे। Question number twenty five, one of the following statement, out of the following statement identify the statement that holds true for Albert Ellis R E T. R E T Albert Ellis की रेशनल इमोटिव थेरेपी की बात कर रहे हैं, तो अगेन थेरेपी को ही हम यहाँ पे लेकर के चल रहे हैं और थेरेपी पे क्वेश्चन आपका चैप्टर कौन सा है? चैप्टर नंबर फाइव। तो यहाँ पे भी हम चैप्टर नंबर फाइव की ही बात कर रहे हैं और जिसमें दो ऑप्शन जैसे कि हम देख रहे हैं सी एंड डी करेक्ट है या ए और बी करेक्ट है या बी और डी करेक्ट है या सी और बी करेक्ट है। Only two out of these four are correct. The options are given, only one option stands correct and you have to uh, tick the right answer here. <clears throat> Question number twenty-six. Sheriff's summer camp experiment was conducted in four phases arranged in correct sequence of the phase given below. Intergroup competition, friendship formation, intergroup cooperation, in-group formation.
अब आपके पास हो सकता है आपके पास वो चेक बॉक्सेस, स्मॉल बॉक्सेस होते हैं, कई बार हम लोग पढ़ते समय उसको छोड़ देते हैं, शरीफ के एक्सपेरिमेंट बॉक्स के थ्रू भी हो सकता है आपके पास हो, लेकिन ये हम लोग बात कर रहे हैं चैप्टर नंबर सेवन, सिक्स नहीं है, चैप्टर नंबर सेवन है ये, और करेक्ट आंसर आपको निकालना है। Again this question number twenty-seven dash refers to togetherness, binding and mutual attraction among group members. This is group think, status, cohesiveness और role. क्या पर्टिकुलर वर्ड यहाँ पे फिल इन the blanks में आपके फिट होता है, ये आपको निकालना है, और ये भी चैप्टर नंबर सेवन से है। Question number twenty-eight, Manish gives something free to Rajat saying that it is for promotion of product. Soon afterwards, he asked Rajat to buy a product sold by his company. This technique of compliance, compliance किस में आता है? चैप्टर नंबर सेवन जो सोशल इन्फ्लुएंस और ग्रुप फॉर्मेशन की बात करता है, तो चैप्टर नंबर सेवन की बात यहाँ पे हो रही है। ग्रुप इन्फ्लुएंस कैसे होता है, कैसे आपका सोसाइटी का इन्फ्लुएंस आपके ऊपर होता है और ग्रुप के में कैसे आदमी अपने आप को प्रोसेस करता है, तो ग्रुप डायनेमिक्स की भी बात यहाँ पे हो, होती है चैप्टर नंबर सेवन की। Again matching the list, primary group किसे कहते हैं, सेकेंडरी ग्रुप किसे कहते हैं, in group, out group and then formal group, informal group, different types of group मतलब क्या है उसका यहाँ पे आपको उसको मैच करना होता है। Right answer is only one, आपको इसमें से सिलेक्ट करना होगा। Question number so this question is again chapter number seven, group formation, right, group processes पे बात है इसमें। एंड uh, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी पे आते हैं, which of the following is not associated with the stages of group formation. तो ग्रुप फॉर्मेशन की जहां हम लोग बात कर रहे हैं, social influence and group processes की बात कर रहे हैं, तो जब ग्रुप प्रोसेसेस की हम बात कर रहे हैं चैप्टर नंबर सेवन में, तो ये भी ग्रुप बनते कैसे हैं, उसके स्टेजेस, इसमें से कौन सी स्टेज ऐसी है जो ग्रुप फॉर्मेशन की स्टेज नहीं है। So chapter number seven, question number thirty one, to understand interpersonal physical distance as given by Edward Hall, align the following form from the least to maximum, least to maximum. So it is talking about the different types of proximity and distance, and it is talking about uh, basically psychology of life. जिंदगी में हम कैसे जीते हैं, कितना डिस्टेंस, जब हमारा इंटीमेट रिलेशन होता है तो हमारा क्या डिस्टेंस होता है, जब हमारा एक्वेंटेंस होता है तो क्या डिस्टेंस होता है। तो psychology ऑफ लाइफ की बात कर रहा है चैप्टर नंबर एट से।
Experience of crowding has the following feature. Again, uh, chapter number eight, increase in privacy, feeling of loss of control over social interaction, feeling of discomfort, right? तो इसमें भी आपको right answer choose करना है। तीन ऑप्शन इसमें से सही है, that means you need to strike off one. कोई एक ऐसा है uh, जिसमें जो इसके फीचर्स में, क्राउडिंग के फीचर्स में इंक्लूड नहीं होता है, वो कौन सा सेंटेंस है, कौन सा ऑप्शन है, इसको आपको निकालना है। Question number thirty three, now this is matching the list. Again multiple matching is there, body language, paraphrase, reception and authenticity. ये सब क्या है, कहाँ इसका यूज है? इसका यूज है in your chapter number nine, जो कि हो सकता है सी बी एस ई के उसमें ये चैप्टर uh, नहीं है, चैप्टर नंबर एट है नाइन, बट आपके सी यू ई टी में ये आया हुआ क्वेश्चन है। So you can not skip this particular chapter number nine, which talks about the psychological skill. Psychological skill होती है, you must understand the body language of your client, you must be able to paraphrase the reception, the authenticity of your data and your behavior. और body language का क्या मतलब है, body language क्या है, paraphrasing क्या है, authenticity क्या reflect करती है, और इसमें आपको right answer लेना है। This is chapter number nine, psychological skills. <clears throat> Thirty four number question, it talks about J P Guilford classify the structure of intellect model into what? क्या थे उस J P Guilford के जो इंटेलिजेंस का जो मॉडल दिया है उसके मेजर डायमेंशंस क्या क्या थे, कौन सा इसमें आंसर राइट है, राइट right? इस तो ये आपका ले रहा है आपको चैप्टर नंबर वन पे, इंटेलिजेंस पे, right. Chapter number one talks about the intelligence and various theories of intelligence given by different psychologist. और गिलफोर्ड की थ्योरी के हिसाब से क्या क्या गिलफोर्ड की थ्योरी में कौन कौन से डायमेंशंस थे, इसकी बात किया जा रहा है। ये चैप्टर नंबर वन का है। Question number thirty five, according to Pass model. Now again Pass model is intelligence का मॉडल, और उसमें ये allows us to think of possible course of action, implement them to reach the target and evaluate their effectiveness, planning, arousal, simultaneous processing and successive processing. तो ये भी क्वेश्चन आपका चैप्टर नंबर वन इंटेलिजेंस से है। Question number thirty six, person high on dash intelligence have finer sensibilities regarding their identity, human existence and meaning of life. So persons high on dash, dash means क्या, interpersonal, intraperson, spatial और linguistic, किस इन चारों में से जो dimensions हैं जिसमें किसमें हाई होगा, जब हाई होगा तब कौन सा चीज़ यहाँ पे आपका अप्लाई करता है कि इंटेलिजेंस है फाइनर सेंसिबिलिटी, किस किस तरह के आदमी में Fine sensibility, self acceptance पाएंगे, आइडेंटिटी क्लैरिफिकेशन है उनको, they do not have existential crisis, they are clear about their path and goal. तो ये आपका चैप्टर नंबर वन इंटेलिजेंस की बात कर रहा है। Question number thirty seven is Atul is able to monitor his own and others' emotions, discriminate among them, and he uses this information to guide his thinking and action. He exhibits high intelligence quotient, high intelligence quotient and emotional quotient, high emotional intelligence, high emotional intelligence but low intelligence quotient. Now one answer is correct, जैसे आपने देखा है there is not combination, only one stands correct. So which one it is? आपको clearly ये chapter number one पे indicate कर रहा है, which talks about different types of intelligence. Daniel Goleman का concept भी उसमें included है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पे आते हैं। Dash involves employing systematic, organized, objective procedures to record behavioral phenomena occurring naturally in real time. तो जब आप इंडिविजुअल uh, डिफरेंसेस की बात करते हैं, individual differences and intelligence is basically the chapter. तो यहाँ पे इंडिविजुअल डिफरेंसेस के लिए हम कौन से टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं, they are various scientific techniques और it is talking about one of the technique, कौन उसको क्या कहा जाएगा जब आप एक सिस्टमेटिक, ऑर्गेनाइज और ऑब्जेक्टिव प्रोसीजर को यूज़ करते हैं, not a subjective procedure, right. तो वो एक आंसर है, only one answer is correct. Question number thirty nine, I Q, again I Q की बात कर रहे हैं तो चैप्टर नंबर वन ही है। I Q range for individuals with moderate intellectual deficiency, moderate intellectual deficiency, I Q की केवल बात नहीं कर रहे हैं, डेफिशिएंसी की बात कर रहे हैं। तो क्या रेंज है, you must be clear कि गिफ्टेड और स्पेशल चाइल्ड उसके I Q के रेंजेस क्या हैं। तो यहाँ से आपका question number one again chapter number one पे ले जा रहा है ये question number thirty nine. Coming to question number forty, again instinctual life force that energy energizes the id is called ego, libido, super ego, defense mechanism, personality का क्वेश्चन है और इसको आपने कहीं ना कहीं डिसऑर्डर में भी इसको आप रिलेट कर सकते हैं, उसमें भी डिसऑर्डर में बात करी गई है इसके कि इंटर कॉम्प्लेक्सिटीज़ की वजह से डिसऑर्डर्स डेवलप होते हैं। Question number forty one, forty one और फोर्टी टू आप देखेंगे कि दो कॉम्प्रीहेंशंस दिए गए हैं, kind of directly from your syllabus आपके, और सिलेबस के उस कॉम्प्रीहेंशन के बेसिस पे आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो दो क्वेश्चन, दो कॉम्प्रीहेंशन दिए गए हैं। फोर्टी तक अभी आपने देखा इंडिविजुअल क्वेश्चन चल रहे हैं, now it's आपको पूरा एक पैरा दिया है, उस पैरा के बेसिस पे फाइव क्वेश्चंस आपको फोर्टी वन से फोर्टी फाइव दिया गया है। Again you will be getting another para, there will be questions from forty six to fifty, right? So out of fifty you have to attempt only forty questions, right? And if you attempt forty questions with five marks each, you will be securing two hundred straight away. So यहाँ पे आपको एक पैरा आप देख रहे हैं, पैरा दिया हुआ है और इस पैरा के बेसिस पे आपको क्वेश्चन दिए गए हैं। आपको लिस्ट की मैचिंग, जैसे जो वर्ड्स इसमें यूज किए गए हैं उससे क्या रिफ्लेक्ट करता है, उसका क्या कॉजल फैक्टर है, कैरेक्टरिस्टिक एक तरफ दी है, कॉजल फैक्टर दूसरे दिए गए हैं। और इससे आपको क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन इस क्वेश्चन में आपको जो फोर्टी वन क्वेश्चन है, अगर आप देखें इस क्वेश्चन इस पैरा को पूरी तरीके से पढ़ें तो आप ये पाएंगे कि ये चैप्टर नंबर सिक्स से लिया गया है। It talks about in our day to day life we assign certain causes and reasons to persons behaviour. This process is called attribution. Attribution किस में है? आपका चैप्टर नंबर सिक्स में है, जहां हम एटीट्यूड फॉर्मेशन की बात करते हैं, इंप्रेशन मैनेजमेंट की बात करते हैं और एट्रीब्यूशन की बात करते हैं। So this particular chapter this particular para talks about attribution. It has been taken from chapter number six which has five questions, right? तो यहाँ पे आप देखेंगे question number forty one, forty two, again आपका फोर्टी वन पे आपके, एक second, read the question. Okay, so this is matching question आपको दिया गया है फोर्टी वन पे। Forty two, again the same passage. In our day-to-day life, we assign certain causes or reasons to person's behavior. This process is called attribution. So it is, it is the same para which, which is being used for forty-one to forty-fifth question. और अलग अलग तरह पे इस पे एक एक्सप्लेनेशन आपका दिया हुआ है, उसके बेसिस पे as per Weiner, if person A gives greater weightage to internal factors, then क्योंकि फैक्टर्स एट्रीब्यूशन की हम बात कर रहे हैं, कॉजल फैक्टर की बात कर रहे हैं, then which one of the following would hold true for A? The task characteristics, A's intelligence, A's luck, pleasant weather, conditions, क्योंकि हम attribution की बात कर रहे हैं कि कोई particular behavior अगर आदमी कर रहा है तो उसका reason क्या हो सकता है, उसके causes क्या हो सकते हैं। तो forty-one to forty-five question जो आपका आया ये attribution से आया। Attribution means chapter number six, which talks about attitude and attribution and group uh, sorry uh, impression management, right? इसी पे आपका again forty-three पे same para है, आप देख रहे हैं। People uh, attribute failure to personality, disposition, external factors और internal factors. आप देखेंगे आपके चैप्टर में भी एग्जैक्टली ऑलमोस्ट सेम यही लाइंस हैं, थोड़ा सा उसको मॉडिफाई करके क्रिस्प किया गया है ये चैप्टर, ये पर्टिकुलर पैरा।
So this is again question number forty four, same forty five, same para. तो एक पैरा पे आपके पांच क्वेश्चन हैं। इस तरह से आपके दो पैरा आते हैं और उसमें आपके दस questions, five on each para would be there. अब हम लोग आते हैं इसको फोर्टी सिक्स पे। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन अगर आप देखें, it says a person's thinking or behaviour is classified as abnormal if it violates social norms. तो यहाँ सोशल नॉर्म्स और डिसऑर्डर की बात कर रहे हैं। डिसऑर्डर वाले चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था, आप समझा था कि नॉर्म्स क्या होते हैं, कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है और कैसे इसको हम एक बेंच मार्क मार करके चलते हैं डिसऑर्डर को डिस्क्राइब करने के लिए। तो ये एक पैरा आपको दिया हुआ है और इसमें अब उसी पे इन्होंने बेस्ड पांच क्वेश्चन आपको पूछे हैं, forty six, forty seven, forty eight, forty nine and fifty. Total fifty question you will be getting. तो यहाँ पे a a person's thinking or behaviour is classified as abnormal if it isolates social norms. This statement refers to the concept of dash in abnormal psychology, deviance, distress, dysfunction and danger. four D model आपने पढ़ा है डिसऑर्डर में, तो फोर डीज में से कौन सा डी नहीं है ये आपको केवल यहाँ पे बताना है। That is question number forty six. Now forty seven, again the same para is there on disorder से है ये पूरा पैरा आपका। Now it is asking norms of societies grow from its history, values, institutions, habits, skills, technology, art, et cetera. These are together referred to uh, referred as its community, social norms, culture और rules. क्या यहाँ पे fit in होता है, हम लोग उसकी discussion बाद में करेंगे। अभी तो बात केवल ये कर रहे हैं हम कि ये भी disorder का ही पोर्शन uh, है, disorder से ही क्वेश्चन है। forty seven question, forty eight question, फिर से वही सेम पैरा चल रहा है, thinking and behaviour is classified as abnormal if it violates social norms. और now it is saying it is believed that psychological disorders are something to be ashamed of. This is because of a dash attached to mental illness, because of a deviance, because of a danger, because of a distress and because of stigma, right. तो आंसर हो सकता है आपके पास हो, लेकिन हम आपको केवल ये बता रहे हैं कि ये क्वेश्चन भी आपका disorder, psychological disorder chapter number four से आ रहा है। Coming to forty nine, again again the same para. और finally a person is considered to be abnormal if he she is unable to perform the behaviours necessary for day to day living. अब this explain the abnormality due to deviance, distress, dysfunction और danger. तो डे टू डे लिविंग में आदमी काम नहीं कर पा रहा है तो उसको आप क्या बोलेंगे? एक ही आंसर है और आपको वो आंसर यहाँ पे देना है। ये भी chapter number, yes, chapter number four, that is psychological disorder.
Coming to chapter number question number fifty, the same para, and the best criterion for determining the normality of behavior is that it follows the norm of the society, fosters overall well-being, is not distressing, is not dangerous. तो वेलबींग मॉडल भी आपने डिसऑर्डर में पढ़ा है और ये भी चैप्टर नंबर फोर का ही है। और इस तरह से अगर हम देखें तो स्ट्रेट अवे फोर्टी एमसीक्यू हमारे पास आ रहे हैं और फोर्टी एमसीक्यू जो आपको स्ट्रेट अवे हैं और टेन आपके जो क्वेश्चंस हैं वो that is based on comprehensions. तो दो कॉम्प्रीहेंशन से दस क्वेश्चन आपके पास निकल रहे हैं, forty five minutes you are going to get. So overall analysis अगर हम इसको करें तो <clears throat> this is what it is. Chapter one से total six question, chapter two personality को लेकर के nine question, chapter three meeting life challenges five question, chapter four psychological disorder six question जो आपको एमसीक्यू में आए और फाइव क्वेश्चन जो आपके कॉम्प्रीहेंशन में, जो आपका लास्ट कॉम्प्रीहेंशन आया उस पर फाइव क्वेश्चन थे। तो overall eleven question are coming here. Chapter five therapeutic approaches six question, attitude one और two questions were there in general, plus five आपका एक कॉम्प्रीहेंशन जो था वो एटीट्यूड चैप्टर सिक्स से था, एट्रीब्यूशन पे था। Chapter seven social influence and group processes से पांच क्वेश्चन आ रहे हैं, psychology ऑफ लाइफ से दो क्वेश्चन हैं और साइकोलॉजिकल स्किल से भी दो क्वेश्चन हैं। हम देख रहे हैं कि सीबीएसई में चैप्टर सेवन तक लिया जा रहा है, I S C talks about chapter eight to a certain extent, लेकिन इससे कम क्वेश्चन आए लेकिन फिर भी आए तो आप इसको स्किप नहीं कर सकते, आपको इसको साथ कंटिन्यू करना होगा। और मैक्सिमम वेटेज अगर हम निकालें तो आपका एक अच्छा खासा वेटेज जो सीबीएसई ने डिक्लेयर भी किया हुआ है, chapter one two four and five आता है एंड सिक्स, राइट। तो इस पे हमारा कंसंट्रेशन ज़्यादा होना चाहिए और इससे रिलेटेड और डिटेल्ड स्टडी एंड स्ट्रैटेजीज पढ़ाई का, तैयारी का समझने के लिए आप हमारे साथ कनेक्टेड रहें। Thank you so much.